हलो बच्चो कैसे हो सब आज हम EBS का एक छोटा सा टेस्ट लेंगे ठीके ये एक टेस्ट पेपर मैंने तयार किया हुआ है उसमें कुछ क्वेस्चेन्स है उसके आपको अंसर देने है ठीके मैं यहाँ पर दिखाती हूँ आपको यह कैसे करना है फिर आप अपने आप घर पे ट्राई करना देखो यह EBS क्वेस्चन पेपर है ठीके EBS का जिसमें हम दो चैप्टर पड़े है ना माई फैमिली एंड अवर बॉड़ी पार्ट्स है ना माई बॉड़ी यह दो चैप्टर पड़े है ना हमने तो इसी में से यह मैंने टेस्ट पेपर निकाला है हम रिविजन के लिए इसे सौल्व करेंगे ठीके देखो पहले मैंने होमवर्क में आपको ऐसा एक फैमिली ट्री बनाने को बोला था है ना कई बच्चों ने बनाया है तो यहाँ पर हमें एक ऐसा ही फैमिली ट्री बनाना है जिसमें इन बॉक्सिस में आपको अपने फैमिली मेंबर्स के नाम लिखने है ठीके draw your family tree and write your family members name in each boxes यह जो boxes है ना उसमें आपको उनके नाम लिखने है दिखो दूसरा प्रश्न है fill in the blanks my name is यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है जो भी नाम हो ठीक है फिर I am खली जी किया years old five or six यानि आप शायद पांच साल के होगे या छे साल के होगे तो यहाँ पर आपको पांच या छे लिखना है my birth date is आपको यहाँ पर अपनी birth date लिखनी है कौन सी तारिक को आपका जन्मू हुआ था वो लिखना है ठीक है my father name is आपके पापा का नाम लिखना है यहाँ सबको पता है ना आपके पापा का नाम हाँ very good देखो my mother name is आपको यहाँ पर अपनी मम्मी का नाम लिखना है थीक है, we are आपके family में जितने भी members हो यहाँ पर लिखना है we are five members in my family βसे आपको आपकी family में जितने members हो लिखना है 5,6,7,4 भी हो शकता है दो भी होंगे थीक है तो जो भी हो आपको यहाँ पर लिखना है question number 3 write any 5 body parts name ठीक है आपको body parts हमने body parts का वो जो video देखा था ना आपने वो जिसमें हमने body parts समझाए थे कितने body parts है उन में से आपको 5 body parts लिखने है देखो मैंने यहाँ पर example पि दिया है ears, nose तो आपको यहाँ पर ऐसे 5 body parts लिखने है ठीक है match the following question number 4 है match the following A और B में यहाँ पर मैंने body parts लिखे है और उससे हम क्या कर सकते है यह लिखा है देखो जैसे मैंने यहाँ पर nose लिखा तो nose से हम क्या करते है सास लेते हैं ना breathing तो I can breathing ears तो I can listen हम सुन सकते हैं ना eyes तो I can see हम eyes से देखते हैं ठीक है और यह question number 5 यह last question है देखो यहाँ पर भी है आपको match करना है match the following यहाँ पर मैंने body parts के नाम लिखे है और यहाँ पर उसके drawing बनाई है ठीक है तो उसके सामने आपको match करना है देखो जैसे lips है तो lips यहाँ पर कहा है देखो तो यह रहे ठीक है तो यहाँ से हम इसे जोडेंगे यह eyes nose ear leg और hand ठीक है तो यह ऐसा मैं question paper आपको एक PDF बेज रही हूँ तो आप अपनी notebook में यह सब राइट करना ठीक है और फिर मुझे pick निकाल के उसको बेजना मेरे number पर ठीक है बाई जब स्ट conduct कर दो करेंगे